कि नमस्कार मैं नवल किशोर नीरो थेरपिस्ट और इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम बॉड़ी के ऐसे और अलक्लाइन को कैसे बैलेंस कर सकते हैं आपको ध्यान होगा मैंने पिसली वीडियो में आपको सिखाया था कि हम बॉड़ी के ऐसे और अलक्लाइन को कैसे चेक करते और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम अगर acid और alkaline को balance करना है तो हम कौन से तरीके से इसको balance कर सकते हैं आइए देखते हैं कि हम इसको कैसे balance करेंगे हम acid alkaline को कैसे balance करेंगे अभी मैं आपको बताऊंगा कि जब हमने चेक करा था कि left में four finger में pain है तो acid बढ़ता है right में अगर pain है तो alkaline बढ़ेगा हम केवल breathing exercise से भी इस acid or alkaline को balance कर सकते हैं और इसको balance करने का बहुत simple तरीका है केवल आपके breathing के तरीके से आप acid alkaline को balance कर सकते हैं अगर माल लीजिए left में four finger में pain था यानिकी आपकी इस उंगली में pain होता है तो उस condition में आप acid को बहार निकालिए कैसे निकालेंगे कि लंबीगहरी स्वांच लीजिए और पूरा मूँ खोल कर छोड़ दीजे जब हम लंबिग हैरी स्वांस लेते हैं और पूरा मूँ खोल कर छोड़ते हैं तो उस कंडिशन में हमारी बॉड़ी से एसिड भार निकलता है आप महसूस करके देखिए कि जब हम लंबिग हैरी स्वांस लेकर हाँ छोड़ते हैं तो के तीन बार तो आप मह्सूर्स करेंगे कि आपकी बॉडि का एसेटि लेवल धीरे-दीरे डाउन हो जाएगा और अब आगर आपकी बॉडवर्डि का चेक्ट करते संहे लफ़ राइट में पीन जाधा होता यानिकिम कि कैसे संप कि यानिकि आप किसी फूँख मारते हैं जैसे हम उस कंडिशन के करते हैं ऐसे ही इसी कंडिशन में करना है यह आप मेह्सूस करेंगे कि यह धंडी हva है धंडी हवा alkaline nature की होती है और alkaline को down करने के लिए जरूरी है तो इसे प्रिकार हम दर्श बार इसकी practice करेंगे आधे अत्य मिरिट के बात में तीन बार इसकी practice करेंगे और धीरे धीरे bodyHello name down आ जायएंगा तो acid और alkaline को हम breathing exercise के माध्यम से भी balance कर सकते हैं अब हम देखते हैं दूसरी टेक्निक कि जिसके द्वारा हम acid or alkaline को balance करते हैं मैंने आपको बताया था कि हम lungs से भी acid or alkaline को check करते हैं अगर अगर लंक्स में जब हमने पीछे shoulder blade पर चेक कर आथा कि left मगर पेन आता तो इसका मतलब है कि हमें acid को भार निकालना है और अगर राइट पर पेन आता तो हम alkaline को भार निकालते हैं लंक्स को stimulate करकर यानिकि हम लंक्स को stimulate करकर acid और alkaline को भी balance कर सकते हैं इसमें हम acid बढ़ने पर left lungs को stimulate करेंगे alkaline बढ़ने पर हम राइट लंग्स को stimulate करेंगे आए देखते हैं कैसे करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले शीदे लिटा दीजिए यह left lungs है यह right lungs है अगर body में acid बढ़ा हुआ होता तो हम left lungs को stimulate करते हैं एक बार देख लीजे एक दो तीन चार्ट पांच छे साथ आठ नो जैस ग्यारह बारह यह हमने आगे से left lungs को stimulate कर रहे हैं मैं पीछे से भी आपको बताऊंगा यह किवल हम तब करेंगे जब body में acid level बढ तब stimulate करते हैं जब body का alkaline बढ़ेगा एक दो टीन चार्ट पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह यह हमने तब करना है जब alkaline बढ़ेगा उसके बाद हम उल्टे लिटाएंगे और उल्टे लिटाकर भी जब हम acid को remove कर रहे हैं तो हम left पर करेंगे और alkaline को remove कर रहे हैं तो हम right पर करेंगे तो अब इनका left यह है और right यह है तो acid के लिए हम यहां से एक दो तीन चार्ट पांथ छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह यह acid रिम्यूव हुआ और alkaline के लिए हम राइट पर करेंगे एक दो तीन चार्ट पांथ छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तो यह दूसरी टैक्निक हैं हम acid और alkaline को balance करने की left को left करेंगे और लंग से हम रिमूब करेंगे जब हमारा alkaline लेवल बढ़ेगा तो हम राइप किड्नी को करते हैं तक ही करें को ज्यादा रिमूब करें बाहर निकाले और जब हमारा acid बढ़ेगा तो हम left kidney को किड़नी एसिट को फिल्टर करें तो हम कैसे करेंगे इसको आइए देख राइट किड़नी को स्टुमलेट करने का तरीका एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारव 12 इससे हमारी बॉड़ी से अलकलाइन रिमूब होगा और अलकलाइन लेवल डाउन होना सुरू 12 इससे हम लेफ किड़नी में ब्लेट सप्लाई बढ़ाएंगे और धीरे धीरे लेफ किड़नी एसिट को रिमूब करना शुरू कर देगे और धीरे धीरे एसिट डाउन होना शुरू हो जाएगा यानि कि अलकलाइन बढ़ने पर राइट किड़नी को स्टुमलेट करना है और इस तरीके से हम एसिड और अलकलाइन को दुवारा से बैलेंस कर सकते हैं और इन तीनों टैक्निक अस्तमाल करकर हम किसी की भी बॉडि का अशिध और अलकलाइन को बैलेंस सकते हैं कि उमीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल बटन जुरूल दबाएं और इस वीडियो को अधिक सदिक शेयर करें अपनी सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म पर मिलते हैं एक नई जानका सब्सक्राइब के साथ एक अगली वीडियो में तब तक लिए नमस्कार